दोस्तों इस तरीके की 4K Colour Grading आप आसानी से CapCut App से कर सकते हो, लेकिन मेरा ये ट्यूटोरियल जो है अच्छे तरीके से देखना और समझना इसको कैसे अप्लाई किया जाता है, वरना आप बाद में कमेंट में बोलोगे कि सर ये वर्क नहीं करता। तो इसको आप अच्छे तरीके से देखना। चलो अपनी वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में इस CapCut App को ओपन कर लेना है। ओपन हो जाने के बाद आपको ऊपर में जो न्यू प्रोजेक्ट वाला निशान दिख रहा है प्लस के बटन, इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है और उसके बाद आप अपनी यहाँ पर से किसी भी एक वीडियो को सेलेक्ट कर सकते हो जिस पर आप इस तरीके का 4K effect apply करने वाले हो। तो हमने इस वाली वीडियो को ऐड कर ली है। अभी इसका साउंड म्यूट कर देता हूँ ताकि कॉपीराइट क्लेम ना आए। तो अब मैं इस वीडियो को चलाकर दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हो इसी वीडियो पर वो 4K वाला Colour Grading अप्लाई करेंगे और 4K वाला क्वालिटी हो जाएगा। तो अभी सबसे पहले इस वाटर मार्क को डिलीट कर देते हैं और इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से एक डिलीट वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके यहाँ से डिलीट कर सकते हो। अभी आपको वीडियो के एकदम शुरुआत में चले आना है और उसके बाद आपको इस वीडियो वाली लेयर पर एक बार क्लिक कर देना है और अभी आपको थोड़ा सा इधर कर देना है। तो यहाँ एक एडजस्ट वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इस एडजस्ट वाले ऑप्शन पर आपको एक बार क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको थोड़ा सा इधर अपने राइट की तरफ स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पर आपको एक ग्राफिक का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इस ग्राफिक के ऑप्शन पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों इसको अच्छे तरीके से आपको अप्लाई करना है। जस्ट इस वाले डॉट को आपको ऊपर कर देना है और इस वाले डॉट को नीचे कर देना है। अभी आपको रेड वाले कलर पर भी चले जाना है और इसको भी आपको इधर वाले भाग को एकदम ऊपर कर देना है और सबसे इधर वाले भाग को एकदम नीचे कर देना है। अभी आपको इस ग्रीन वाले कलर पर भी इसी तरीके से करना है और उसके बाद इस ब्लू वाले कलर को भी आप इसी तरीके से आपको कर लेना है। और दोस्तों ये वाला प्रोसेस आपका अच्छा सा होना चाहिए, तभी आपका 4K वाला Colour Grading जो है अच्छे तरीके से अप्लाई होगा। तो इसको भी ऊपर कर देते हैं हम लोग। अब इतना कर देने के बाद आपको यहाँ पर से एक बार बैक चले जाना है और उसके बाद आपको यहाँ पर से डन कर देना है। डन कर देने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर से आपको एक बार बैक चले जाना है और इस इफेक्ट वाले ऑप्शन पर आपको एक बार क्लिक कर देना है और यहाँ से इस वीडियो इफेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और अभी आपको ऊपर से बेसिक पर चले जाना है। बेसिक पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको चौथे नंबर पर मिलेगा ब्लर वाला इफेक्ट। तो इस ब्लर वाले इफेक्ट को सेलेक्ट करके यहाँ से आपको डन कर देना है। डन कर देने के बाद दोस्तों इसको अपनी पूरी वीडियो में अप्लाई कर लेना है। पूरी वीडियो में अप्लाई कर लेने के बाद दोस्तों इस वीडियो को सेव करना है। तो सेव करने का प्रोसेस जो है आपको यहाँ पर से इसको इस तीर वाले निशान पर क्लिक कर देना है। ये वीडियो सेव होना स्टार्ट हो जाएगी और दोस्तों सेव हो जाती है तब मैं आगे का प्रोसेस बताता हूँ। जब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को एक लाइक कर दो ताकि हम हमेशा ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके लिए लेकर आते रहें। तो दोस्तों ये वाली वीडियो सेव हो जाएगी तो अभी आपको यहाँ पर से एक बार बैक चले जाना है और बैक जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर से आपको इस एडिटिंग को रीसेट करना है। तो रीसेट करने के लिए आपको इस वीडियो वाली लेयर पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको इस इधर से एडजस्ट वाले ऑप्शन पर फिर से चले आना है और एडजस्ट वाले ऑप्शन पर चले आने के बाद दोस्तों यहाँ पर से आपको इस ग्राफिक पर फिर से क्लिक कर देना है और ऊपर में जो रीसेट वाला ऑप्शन है तो इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको ओके कर देना है। एडजस्टमेंट जो है आपकी रीसेट हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ से एक बार डन कर देना है और इस ब्लर को भी आपको डिलीट करना है। तो ब्लर को डिलीट करने के लिए ये रहा डिलीट वाला निशान, इस पर क्लिक करके डिलीट कर देना है। अभी आपको दोस्तों यहाँ पर से इस प्लस के बटन पर क्लिक कर देना है और अभी आपने जिस वीडियो को सेव किया था उस वीडियो को आपको यहाँ से ऐड कर लेना है। तो ये देख सकते हो ये वाली वीडियो जो है ऐड हो चुकी है दोस्तों। तो अब इस वीडियो को हम लोग ओवरले करेंगे। तो ओवरले करने के लिए इस वीडियो वाली लेयर पर क्लिक कर देना है और अभी आपको थोड़ा सा इधर कर देना है, राइट की तरफ थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। तो यहाँ आपको एक ओवरले वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो इस ओवरले वाले ऑप्शन पर आपको एक बार क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको इस स्प्लाइस के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। स्प्लाइस पर क्लिक कर देने के बाद अभी आपको थोड़ा सा राइट की तरफ स्क्रॉल करना है। तो यहाँ आपको एक बर्न वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इस बर्न वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको इसको कम कर लेना है। तो मैं इसको आपको बता देता हूँ कितना रख लेना है। तो इसको अराउंड सिक्सटी सिक्स के आसपास रख लेना है और इतना रख के आपको स्क्रीन पर एक बार टैप कर देना है। तो अभी दोस्तों आपको यहाँ से एक शेप सेलेक्ट करना होगा। तो शेप सेलेक्ट करने के लिए दोस्तों यहाँ से आपको एक बार बैक चले जाना है और इस ऐड ओवरले वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और उसके बाद आपको ऊपर में जो स्टॉक वीडियो वाला ऑप्शन दिख रहा है इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। और यहाँ से दोस्तों आपको तीसरे नंबर पर व्हाइट कलर का एक शेप मिलेगा। तो इस शेप को आपको यहाँ से ऐड कर लेनी है। ऐड कर लेने के बाद दोस्तों अभी आपको इस शेप को अपने टू फिंगर की मदद से पूरे स्क्रीन में अप्लाई कर लेना है। तो पूरे स्क्रीन में अप्लाई करने के लिए आपको टू फिंगर की मदद से इसको जूम करना होगा। दोस्तों आपके स्क्रीन में अच्छे से कवर हो जाना चाहिए और कवर हो जाने के बाद आपको यहाँ से इस स्प्लाइस के ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और अभी आपको इधर कर देना है, थोड़े से अपने राइट की तरफ थोड़ा सा आपको स्क्रॉल कर देना है। तो यहाँ आपको एक ओवरले वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो इस ओवरले वाले ऑप्शन पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। तो आपकी वीडियो में जो है इफेक्ट अप्लाई हो जाएगी। तो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ चलाकर इस वीडियो को। देख सकते हो ये वीडियो में अभी थोड़ा सा इधर उधर इफेक्ट हो रहा है, लेकिन ये वीडियो में ये वीडियो सेव हो जाने के बाद नहीं होगा वो प्रॉब्लम। तो अब इस इफेक्ट को पूरी वीडियो में अप्लाई कर लेते हैं। तो यहाँ से आपको इस शेप को खींच कर लेके जाना है और अपने पूरी वीडियो में आपको अच्छे तरीके से एडजस्ट कर लेना है। और दोस्तों एडजस्ट हो जाने के बाद आपको इस वीडियो को सेव करना है। तो सेव करने के बाद मैं रिजल्ट दिखाऊंगा कि कैसा है रिजल्ट। तो सेव करने के लिए आपको ऊपर में जो निशान देख रहा है इस पर क्लिक कर देना है और दोस्तों वीडियो सेव हो जाती है। उसके बाद आप रिजल्ट देख के जाना। मिलते हैं अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।